हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज के इस सेशन में हम डिफाइन करने वाले होंगे, आज के इस सेशन में हम बात करने वाले होंगे डिपेंडेंसी के बारे में, लेकिन वो डिपेंडेंसी हमारे पास होगी जिसको हम बोल देते हैं कलेक्शन टाइप डिपेंडेंसी। आज जो हम बात करने वाले होंगे वो बात करने वाले होंगे कलेक्शन टाइप डिपेंडेंसी की। Collection type dependency previous session में हमने बात की थी प्रिमिटिव टाइप डिपेंडेंसी के बारे में, प्रिमिटिव टाइप डिपेंडेंसी के बारे में, प्रिमिटिव टाइप डिपेंडेंसी के बारे में। प्रिमिटिव टाइप डिपेंडेंसी का मतलब क्या होता है? का मतलब ये होता है कि जब कोई वेरिएबल, अभी इस आप समझो ये, अगर मैंने एक क्लास बनाई, हमने सपोज एक क्लास बनाई क्लास रेपोजिटरी, रेपोजिटरी एक क्लास का नाम दे दिया, ब्रैकेट ओपन ब्रैकेट क्लोज। इस क्लास के अंदर मैंने एक वेरिएबल डिफाइन किया इन स्ट्रिंग ऑफ नेम, और इस वेरिएबल के अंदर, इस वेरिएबल को मैंने बनाया प्राइवेट। अब ये वेरिएबल को मैं बोल रहा हूं दिस इज वेरिएबल। अभी मैं इस वेरिएबल को क्या बोल रहा हूं, ये हमारे पास एक डिपेंडेंसी है, नेम नाम का वेरिएबल जो हमने बनाया हुआ है ये अभी डिपेंडेंसी है। तो अब ये जो डिपेंडेंसी मैंने बनाई है, अगर ये किसी प्रिमिटिव डेटा टाइप को फॉलो करते हुए बनाया है मैंने वेरिएबल या डिपेंडेंसी, और स्प्रिंग के कॉन्टेक्स्ट में बात करो तो वो कहलाती है पीटीडी, जिसको हम बोल देते हैं, जिसको हम बोल देते हैं प्रिमिटिव टाइप डिपेंडेंसी। दूसरा टाइप जो आज हम बात करने वाले होंगे, एक होता है हमारे पास collection type dependency. Collection type dependency, अगर कोई वेरिएबल जिसको हम डिपेंडेंसी बोल रहे हैं, अगर कोई वेरिएबल कलेक्शन टाइप का है तो उसको हम बोल देते हैं कलेक्शन टाइप डिपेंडेंसी। और एक होता है हमारे पास रेफरेंस टाइप डिपेंडेंसी, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। रेफरेंस टाइप डिपेंडेंसी बहुत ही इंपॉर्टेंट। जब रेफरेंस टाइप डिपेंडेंसी का मतलब क्या होता है, मैंने एक क्लास बनाया class A, bracket open bracket close, एक क्लास और बनाई मैंने suppose class class B, bracket open bracket close, और इस क्लास बी का रेफरेंस मैं इस पर्टिकुलर क्लास ए के अंदर बना दूं, मैं बोलूं बी ओ बी। अब एक क्लास जो है, इस क्लास की डिपेंडेंसी इस पर्टिकुलर क्लास के ऊपर हो गई है। इस क्लास ए की डिपेंडेंसी जो है इस पर्टिकुलर क्लास बी पर हो गई है। बी के अंदर कोई वेरिएबल मैं एक प्रिमिटिव टाइप का ले लेता हूं, यहां पर जो वेरिएबल लिया हुआ है क्लास ए के अंदर वो मैंने बी टाइप का लिया हुआ है, क्लास इंट ए वेरिएबल। इस वेरिएबल इस पर्टिकुलर बी की डिपेंडेंसी इस वेरिएबल पर है, मतलब ऐसा नहीं है किसी और पर्टिकुलर क्लास के ऊपर इसकी डिपेंडेंसी है। तो यहां पर जो क्लास ए है वो डायरेक्टली कनेक्टेड है क्लास बी से, इसको हम बोल देते हैं रेफरेंस टाइप डिपेंडेंसी। एक जो अब ये जो क्लास बी है इंडिपेंडेंट है, लेकिन class is depending, class A is depending on class B, क्योंकि इस पर्टिकुलर बी का जब आप ऑब्जेक्ट क्रिएट कर पा रहे होगे तब यहाँ पर इसकी वैल्यू को इंजेक्ट कर पा रहे हो, तो यहाँ पर हम इसको बोलते हैं रेफरेंस टाइप डिपेंडेंसी। यहाँ पर हम बोल देते हैं रेफरेंस टाइप डिपेंडेंसी। इसको हम नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट सेशन में देख रहे होंगे, अभी हम सिर्फ बात कर रहे होंगे।
कलेक्शन टाइप डिपेंडेंसी की। जब हम लिस्ट सेट मैप टाइप की वैल्यू अगर लेना चाहते हैं किसी वेरिएबल किसी डिपेंडेंसी की और उसका टाइप हम एक कलेक्शन टाइप का रखना चाहते हैं, तो कैसे हम अब स्प्रिंग के प्रोग्राम को बना रहे होंगे। हम एस टी एस पर ओपन, हमने एस टी एस ओपन किया हुआ है, इसके स्ट्रक्चर को फॉलो करते हैं। सबसे पहले फाइल के अंदर जाते हैं, न्यू पर जाते हैं। इसके बाद हम एक मैवन प्रोजेक्ट यहाँ से डायरेक्टली आप सेलेक्ट कर सकते हो या फिर अदर पर जाके यहाँ पर हमें मैवन सेलेक्ट करना है। मैवन प्रोजेक्ट को हम सेलेक्ट कर लेते हैं, मैवन प्रोजेक्ट। इसके बाद इस मैवन प्रोजेक्ट में हमें यहाँ पर क्लिक करना है। कोई भी एक सिंपल प्रोजेक्ट बनाना चाहते हैं स्प्रिंग कोर का, नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं। ग्रुप आईडी आप कुछ भी डाल सकते हो, मैंने डाल दिया my dot app. Artifact ID आप कुछ भी डाल सकते हो, मैंने इस यहाँ पर हमें एक प्रोजेक्ट का नाम डालना होता है स्प्रिंग, और नाम मैंने दे दिया स्प्रिंग कलेक्शन टाइप डिपेंडेंसी। नाम इसका दे दिया मैंने कलेक्शन, कलेक्शन टाइप डिपेंडेंसी। नाम आप वैसा दो जिससे जिस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट को देखते हुए हमें लगे कि इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के अंदर मैंने किस पर्टिकुलर चीज का कोड किया हुआ है। Spring collection type dependency, dependency, ठीक है। और ये हमारे पास क्या बन गया है, और नाम और थोड़ा सा बना, बड़ा बनाना है तो प्रोजेक्ट बना लो। इसके बाद ए वर्जन एज इट इज हूबहू रखा रहने तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, अपना वर्जन भी यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। जार एज इट इज रखा रहने दो, पैकेज करना है इस पर्टिकुलर क्लास के, इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के अंदर की जो क्लासेस हैं। इसके बाद हम फिनिश करते हैं यहाँ पर प्रोजेक्ट को। हमारा एक प्रोजेक्ट बिल्ड होना स्टार्ट हो जाएगा। ये हमारा प्रोजेक्ट बन के तैयार हो चुका है और इसके अंदर बहुत सारी चीजें होंगी। एक हमारे पास S R C main Java, जहां पर हम सारी की सारी जावा क्लासेस को लिख रहे होंगे। जावा क्लास जो हम यहाँ लिखेंगे वो इस पर्टिकुलर फोल्डर स्ट्रक्चर के अंदर लिख रहे होंगे। एस आर सी मेन रिसोर्सेज के अंदर हम एक कॉन्फ़िगरेशन फाइल बना रहे होंगे जहां पर हम कॉन्फ़िगरेशन कर रहे होंगे। और A P O M dot X M L इसको हम बोल देते हैं प्रोजेक्ट ऑब्जेक्ट मॉडल, जिसके अंदर हम डिपेंडेंसीज को ऐड कर रहे होंगे, मैवन से रिलेटेड कंपाइलर को डिपेंडेंसी को ऐड कर रहे होंगे और स्प्रिंग जार्स को ऐड कर रहे होंगे। तो हम P O M dot X M L को ओपन करते हैं। अभी हम स्प्रिंग का प्रोजेक्ट बना रहे हैं तो इसके अंदर हमें स्प्रिंग से रिलेटेड जार को ऐड करना है। अभी हमें इसके अंदर क्या करना है, स्प्रिंग से रिलेटेड जार को ऐड करना है। कैसे करेंगे, हमें क्या करना है, सर्च करना है। हम ब्राउजर के ऊपर जाते हैं और ब्राउजर पर हम सर्च करते हैं एक तो Maven compiler dependency, Maven compiler dependency, Maven compiler plugin Java 8, क्योंकि हमारे पास जो जावा है वो इंस्टॉल्ड है 8 वर्जन। तो हमने यहाँ पर इस पर्टिकुलर साइट पर ओपन करते हैं और यहाँ पर ये जो दिख रहा है मैवन से रिलेटेड डिपेंडेंसी, इसको हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। इसके बाद हम जाते हैं यहाँ पर और आफ्टर दी वर्जन टैग इस पर्टिकुलर प्रॉपर्टी टैग को हम अपने प्रोजेक्ट के अंदर ऐड कर देते हैं। पहली मैवन कंपाइलर डिपेंडेंसी हमने ऐड कर दी।
अगर ये प्रोजेक्ट 1.5 वर्जन पर बनता, जो कि डिफॉल्ट वर्जन है मेवन का, तो यहाँ पर हमें अपने अपडेट करना पड़ता, बट अभी यहाँ पर 1.8 है तो अपडेट करने की कोई जरूरी जरूरत नहीं है, आप फोर्स अपडेट भी कर सकते हो। दूसरा काम क्या करना है, हमें स्प्रिंग से रिलेटेड जार, तो हम यहाँ पर बोल देते हैं स्प्रिंग कॉन्टेक्स्ट मेवन डिपेंडेंसीज को हम ऐड करते हैं। यहाँ पर मैं जो डिपेंडेंसी ऐड कर रहा हूँ उसी डिपेंडेंसी को आप ऐड करिएगा अगर आप 1.8 पे काम कर रहे हैं। और फिर यहाँ पर मैनुअली भी चेक करना पड़ेगा कि कौन किससे वर्जन से रिलेटेड है। मैं यहाँ पर 5.3.33 इसकी डिपेंडेंसी और यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और अपने प्रोजेक्ट के अंदर इसको बिल्ड करवा देता हूँ। यहाँ पर हमने प्रोजेक्ट के अंदर बिल्ड करवा दिया, ये हमने स्प्रिंग से रिलेटेड जार्स ऐड कर दिए। सेव करते हैं अपने प्रोजेक्ट को। अपडेट करना बता देता हूँ, प्रोजेक्ट पर क्लिक करोगे, मेवन पर जाओगे, यहाँ पर मेवन पर जाने के बाद यहाँ पर हमको करना है अपडेट प्रोजेक्ट। यहाँ पर आप फोर्स अपडेट भी कर सकते हो। हमने ओपन ओके किया, अपने प्रोजेक्ट को हमने अपडेट कर दिया। रिक्वायरमेंट नहीं थी, अगर कोई वर्जन फाइव वन पॉइंट फाइव पर बनता और हमारे पास 1.8 था और हम उस 1.8 से रिलेटेड मेवन कंपाइल डिपेंडेंसी और जार्स को ऐड कर रहे होते, तब प्रोजेक्ट की प्रोजेक्ट को अपडेट करने की जरूरत पड़ रही थी, लेकिन अभी कोई दिक्कत नहीं। नेक्स्ट काम क्या कर रहे होंगे, नेक्स्ट काम हम एक क्लासेस बना रहे होंगे। नेक्स्ट काम क्या करना होता है, हमको जावा क्लासेस बनानी होती है। और जावा क्लासेस कैसे बनानी होती है, मैं एक क्लास का नाम कुछ भी दे सकता हूँ। S R C main Java के अंदर जाएंगे, राइट क्लिक करेंगे, न्यू पर जाएंगे और यहाँ पर हम एक पैकेज बनाएंगे। पैकेज का नाम मैं रख देता हूँ com dot Prasoon, com dot Prasoon. इस पैकेज का नाम रख दिया मैंने कॉम डॉट प्रसून। फिर इस पर मैं क्लिक करता हूँ। इस पैकेज के अंदर मैं एक क्लास बनाने वाला हूँ। उस क्लास का नाम मैंने रख दिया स्टूडेंट। इस क्लास का नाम मैंने रख दिया क्या, स्टूडेंट। अब एक क्लास बना रहा हूं, लेकिन स्प्रिंग के कॉन्टेक्स्ट में अभी मैं इसको बीन बोलूंगा। बीन मैं तब बोलूंगा जब इसके अंदर जो मैं डिपेंडेंसी लिख रहा हूं, जो different different type of injection लिख रहा हूं, अगर मैं वो लिख रहा हूं तब एक क्लास क्लास ना रह जाके उसको बोलेंगे हम स्प्रिंग बीन। क्या बोलेंगे, स्प्रिंग बीन। पहला काम, मैं एक वेरिएबल बना लेता हूं, वेरिएबल प्राइवेट टाइप का, जिसका मैंने टाइप दे दिया लिस्ट। अब एक कलेक्शन है, लिस्ट एक इंटरफेस होता है, और यहाँ पर मैंने लिस्ट को डिफाइन कर दिया कि मैं स्ट्रिंग टाइप की वैल्यू डालने वाला हूँ उस इस लिस्ट नाम के वेरिएबल के अंदर, जिसका नाम मैंने ले लिया नेम। एक वेरिएबल बनाया मैंने नेम और उसका टाइप रखा मैंने लिस्ट, और उस नेम के अंदर भी वैल्यू किस टाइप की डालोगे स्पेसिफाई कर दिया हमने यहाँ पर रैपर क्लास उस पर्टिकुलर एंगुलर ब्रैकेट के अंदर स्ट्रिंग को देके। यहाँ पर लिस्ट को हमें इंपोर्ट करवाना पड़ेगा क्योंकि ये लिस्ट एक इंटरफेस है, तो हमने इसको इंपोर्ट करवा लिया। दूसरा काम हम करने वाले होंगे प्राइवेट टाइप का एक और हम वेरिएबल बनाने वाले होंगे सेट, और इसके अंदर मैं वैल्यू रखने वाला हूँ स्ट्रिंग टाइप की, तो मैंने यहाँ पर वैल्यू रखी स्ट्रिंग।
यहाँ पर वैल्यू रखी मैंने स्ट्रिंग और इसका नाम दे दिया। फॉर एग्जांपल एक स्टूडेंट का और क्या होता है, स्टूडेंट का एड्रेस होता है, स्टूडेंट का फोन होता है, स्टूडेंट का नेम हमने यहाँ पर डिफाइन कर दिया, लिस्ट टाइप का हमने यहाँ पर ले लिया फॉर एग्जांपल, ठीक है। नेम हमने यहाँ पर एक काम करते हैं, नेम ही ले लेते हैं। सेट के अंदर मैंने वेरिएबल की वैल्यू डाली तो मैंने बोला इसका फोन नंबर्स भी होता है, तो फोन से मैंने ले लिया, और सेट है तो हमें इसको इंपोर्ट करना पड़ेगा, तो सेट को भी हमने इंपोर्ट कर दिया क्योंकि ये भी एक इंटरफेस है। उसके बाद हम क्या डिफाइन करने वाले होंगे, प्राइवेट। इसके बाद हम डिफाइन करने वाले होंगे प्राइवेट, और यहाँ पर एक काम करो, एक और वेरिएबल बना लेते हैं हम प्राइवेट स्ट्रिंग टाइप का, और हमने यहाँ पर नेम डाल दिया इसको, लिस्ट के अंदर मैंने डाल दिया फोन नंबर होंगे तो फोन्स। इसके बाद जो हमने सेट लिया हुआ है इसके अंदर एक वेरिएबल बना लिया एड्रेसेस, और प्राइवेट। इसके बाद मैंने टाइप इसका दे दिया है मैप, इसका टाइप दे दिया है मैप। अब मैप के अंदर की और वैल्यू पेयर होते हैं, तो मुझे की और वैल्यू पेयर ऐड करने पड़ेंगे। किस टाइप के डिफाइन करना चाहते हैं, मैंने बोला दोनों स्ट्रिंग रखना चाहते हैं, स्ट्रिंग और स्ट्रिंग मैंने यहाँ पर डिफाइन किया। नाम दे दिया यहाँ पर कोर्सेस, नाम दे दिया यहाँ पर कोर्सेस। ये जो वेरिएबल मैंने बनाया हुआ है मैप टाइप का कोर्सेस, ये कोर्सेस क्या है, किस पर्टिकुलर कोर्स का ड्यूरेशन कितना है। मैंने बोला जावा का ड्यूरेशन, पाइथन का ड्यूरेशन, डेटा साइंस का ड्यूरेशन, ये डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज जो हमारे डिफरेंट डिफरेंट क्लासेस चलती हैं हमारे इंस्टीट्यूट में, तो उस पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट में किस पर्टिकुलर कोर्स का क्या ड्यूरेशन है उसके अकॉर्डिंग हमें एक वैल्यू ऐड करना की और वैल्यू के पेयर में। तो हमने एक मैप टाइप का टाइप ले लिया, मैप टाइप ले लिया और उसका नाम लिख दिया मैंने यहाँ पर कोर्सेस। कोर्सेस का सी हम कैपिटल कर देते हैं पहले, या फिर आप जैसा एज इट इज रखा रहने तो कोई प्रॉब्लम नहीं। मैप भी एक हमारे पास इंटरफेस है, इंपोर्ट करवा लेते हैं। हमने कुछ वेरिएबल एक हम ए यहाँ पर जो है वो एक हमने प्रिमिटिव टाइप का डिपेंडेंसी पीटीडी ऐड कर दिया। बाकी ये जो वेरिएबल हैं ये सारे के सारे हमारे कलेक्शन के टाइप को फॉलो कर रहे हैं, तो हमने सीटीडी कलेक्शन टाइप डिपेंडेंसी को ऐड कर दिया। क्या करते हैं हम, कंस्ट्रक्टर इंजेक्शन। क्या करेंगे हम, सोर्स के अंदर जाएंगे और यहाँ पर हमें सोर्स पर जाने के बाद यहाँ पर हमको करना है generate constructor using the field, deselect all, और यहाँ पर हम जनरेट कर देते हैं। एक कंस्ट्रक्टर हमने जनरेट कर दिया। डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर एक डेवलपर के लिए रिक्वायरमेंट है कि आप डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर उस पर्टिकुलर स्प्रिंग के प्रोग्राम के अंदर डालो। इसको हम कंस्ट्रक्टर इंजेक्शन। अब हमें सेटर गेटर फंक्शन की जरूरत है, सेटर गेटर मेथड की जरूरत है। या तो आप alt shift S, alt shift S press कर सकते हो डायरेक्टली, ऑल्ट शिफ्ट एस एक शॉर्टकट है, या फिर डायरेक्टली जो मैंने आपको बताया है सोर्स पर जाके वो सारी चीजें कर रहे होगे। यहाँ हमें जनरेट करना है, क्या जनरेट करना है, सेटर गेटर। यहाँ पर हम सिलेक्ट कर लेते हैं सारे और जनरेट कर देते हैं।
ये हमने सेटर गेटर मेथड को इंजेक्ट कर लिया है, सेटर गेटर मेथड इंजेक्शन को यहाँ पर अपने प्रोग्राम के अंदर लिख लिया है। अब हमको क्या करना है, अब नेक्स्ट काम हम क्या करते हैं, नेक्स्ट काम हम कर रहे होते हैं टू स्ट्रिंग मेथड को ओवरराइट। क्यों? क्योंकि हम अपनी क्लास का स्पेसिफिकेशन देना वाले हैं, अपनी क्लास का स्पेसिफिकेशन देने वाले हैं। तो नेक्स्ट हमको क्या करना है, टू स्ट्रिंग मेथड को ओवरराइट, वही control shift S, control shift S S, control shift S, sorry alt shift S, और हमने एस कर दिया टू स्ट्रिंग। इसके बाद टू स्ट्रिंग मेथड को हम यहाँ पर क्या कर देते हैं, ओवरराइट कर देते हैं। हमने ओवरराइट करवा दिया टू स्ट्रिंग मेथड को, यहाँ पर टू स्ट्रिंग मेथड ओवरराइट हो गई। अब ये डिफरेंट डिफरेंट ऑपरेशंस जो स्प्रिंग कंटेनर के द्वारा दिए जाते हैं, जो रूल्स और रेगुलेशन के दी, दिए जाते हैं क्लास को फॉलो करने के लिए, अगर वो क्लास उन रूल्स को फॉलो कर लेती है तो अब वो क्लास ना कहला के स्प्रिंग बीन कहलाने लगती है। यहाँ पर हमने कंस्ट्रक्टर इंजेक्शन लिख दिया है, यहाँ पर हमने कंस्ट्रक्टर इंजेक्शन लिख दिया है, सेटर गेटर इंजेक्शन लिख दिया है और टू स्ट्रिंग मेथड को ओवरराइट कर दिया है। अब हमको क्या करना है, इस क्लास से रिलेटेड इंफॉर्मेशन को चेक करना है। हम इस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाना चाहते हैं तो एक और क्लास लिखेंगे, एक और क्लास बनाएंगे जिसका नाम है हम कॉन्फिग, एक और फाइल बनाएंगे जिसका नाम बोलेंगे हम config, config dot X M L file, जिसको हम कॉन्फ़िगरेशन फाइल बनाते हैं बोलते हैं, इसको हम S R C main resources के अंदर जाके बनाते हैं। तो राइट क्लिक करेंगे, न्यू पर जाएंगे और यहाँ पर हम एक एक्स एम एल फाइल बना रहे होंगे, फाइल, और इसका नाम हम कुछ भी रख सकते हैं। मैंने यहाँ पर नाम लिख दिया बीन्स डॉट एक्स एम एल, आप कुछ भी नाम दे सकते हैं X M L, beans dot X M L file. और इस बीन्स डॉट एक्स एम एल के अंदर हम एक्स एम एल का कॉन्फ़िगरेशन करने वाले होंगे। तो पहले स्प्रिंग का एक्स एम एल कॉन्फ़िगरेशन क्या है वो ऐड करना पड़ेगा। तो हम जाते हैं दोबारा अपने ब्राउजर के पर और यहाँ पर हम स्प्रिंग एक्स एम एल कॉन्फ़िगरेशन ऐड करते हैं अपने प्रोजेक्ट के अंदर। इस पर्टिकुलर वेबसाइट पर जाओगे, नीचे आओगे और यहाँ पर आपको क्या करना है, ये जो कोड दिख रहा है इस कोड को यहाँ से कॉपी करके अपने पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के अंदर बिल्ड करना है। क्यों करना है? क्योंकि मैं इस कॉन्फ़िगरेशन फाइल के अंदर मैं बीन्स लिखने वाला हूँ, बीन्स लिखने वाला हूँ। यहाँ पर हमने डिफाइन किया। अब बीन, बीन का मतलब क्लास किस तरह से डिफाइन करते हैं, तो मुझे यहाँ पर टैग डिफाइन करने की जरूरत होती है। इस पर्टिकुलर कॉन्फ़िगरेशन फाइल के अंदर टैग डिफाइन करने की जरूरत पड़ती है। कैसे? यहाँ पर मैंने सबसे पहले टैग डिफाइन किया एक बीन, बीन का मतलब होता है कि क्लास लिखने वाला हूँ। यहाँ पर डिफाइन किया मैंने उसकी आईडी, एक एट्रीब्यूट है इस क्लास की, किस आईडी से हम रिकॉग्नाइज करवा पा रहे होंगे, कंटेनर किस तरह से ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहा होगा। डबल कोट के अंदर मैंने यहाँ पर डिफाइन किया उस बीन का नाम, मैंने बोला बीन का नाम हमने डिफाइन किया ए। इसके बाद हमने यहाँ पर क्लास, क्लास हम यहाँ पर लिखते हैं फुल्ली क्वालिफाइड क्लास नेम। यहाँ पर मैंने लिखा com dot Prasoon dot student, student का एस कैपिटल हमने यहाँ पर डिफाइन कर दिया बीन को। बीन को डिफाइन करने के बाद बीन के अंदर प्रॉपर्टीज है, बीन के अंदर प्रॉपर्टीज है, तो मैंने यहाँ पर प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी।
प्रॉपर्टी टैग ऐड किया और इस प्रॉपर्टी टैग के अंदर, इस प्रॉपर्टी टैग को मैं open and open ended tag भी यूज कर सकता हूं। आपने क्लोजिंग और इसको हम सेल्फ क्लोजिंग टैग भी बना सकते हैं ऐसे। तो प्रॉपर्टी का नाम हमने पहले लिया हुआ है नेम, प्रॉपर्टी का जो नेम लिया हुआ है वो लिया हुआ है मैंने नेम, और उसके बाद इसकी एक वैल्यू है तो मैंने वैल्यू ऐड करवा दी। क्या ऐड करवा दी वैल्यू? मैंने बोला इसका नाम दे दिया मैंने प्रसून, और सेल्फ क्लोजिंग टैग लगा दिया यहाँ पर मैंने सेल्फ क्लोजिंग टैग लगा दिया। इस पर्टिकुलर क्लास के अंदर एक वेरिएबल डिफाइन किया है, वही तो नाम लिखा हुआ है। प्रॉपर्टी का मतलब ही होता है वेरिएबल, प्रॉपर्टी का मतलब ही क्या होता है? वेरिएबल। इसके बाद हमारे पास एक और प्रॉपर्टी है जिसका हम बोल देते हैं फोन्स करके। तो मैंने बोला अब एक और हमारे पास प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी, और इस प्रॉपर्टी का नाम क्या है? इस पर्टिकुलर प्रॉपर्टी का नाम क्या है? हमने बीन डिफाइन कर दिया है, यहाँ पर हमने प्रॉपर्टी डिफाइन कर दिया है और हमने इसको क्लोज कर दिया है। ठीक है, यहाँ पर हम आते हैं, प्रॉपर्टी टैग लिखा हमने और एक प्रॉपर्टी और हम ऐड करने वाले होंगे। तो यहाँ पर हमने उसका नाम डाला, ने, नेम हमारे पास क्या है, फोन्स करके, P H O N E S phones define किया। और अब इस फोन का जो टाइप है, अब ये जो फोन का टाइप है वो एक इंजेक्शन है जिसको हम बोल देते हैं लिस्ट टाइप का है। तो यहाँ पर हम लिस्ट टाइप का टैग यूज कर रहे होंगे, यहाँ पर हम एक लिस्ट टाइप का टैग यूज कर रहे होंगे। यहाँ पर हम बोल देते हैं list collection injection, list collection select करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट इसको सिलेक्ट करेंगे, कमेंट करने के लिए कंट्रोल शिफ्ट स्लैश, ये हमारा हो जाता है कमेंट। इसके बाद हमें यहाँ पर एक टैग यूज करना पड़ेगा लिस्ट टाइप का, एक टैग यूज किया और उस लिस्ट के अंदर, उस लिस्ट के अंदर हम क्या करने वाले होंगे, उस लिस्ट के अंदर हम डालने वाले होंगे वैल्यूज को। तो हमने वैल्यू ऐड की और हमने अभी स्टूडेंट क्लास को देखा, यहाँ पर हमने क्या ऐड किया हुआ था, एक तो वेरिएबल हमने लिया हुआ था नेम नाम का, एक वेरिएबल हमने लिया था फोन्स नाम का जो लिस्ट टाइप का था। ठीक है, तो यहाँ पर हम आते हैं और वैल्यू ऐड कर देते हैं। मैं कुछ भी नंबर यहाँ पर डाल देता हूँ। एक सेम वैल्यू टैग यहाँ पर हम डिफाइन करते हैं, सेम वैल्यू टैग को हम कॉपी करते हैं, यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं, paste, just paste it, just paste it, चार वैल्यू ऐड करवा दी। यहाँ पर हम नाम कुछ भी रख सकते हैं, कोई भी वैल्यू आप डाल सकते हो, हमने वैल्यू डाल दी। यहाँ पर भी हमने कोई भी वैल्यू डाल दी। इसको हमें फॉर्मेटिंग सही करना है। इसकी जो फॉर्मेटिंग अगर हम सही करना चाहते हैं तो फॉर्मेटिंग के लिए दो शॉर्टकट मैं आपको बता रहा हूँ। एक तो शॉर्टकट होता है control A control I, control A control I, control A control I.
Control shift, control shift F, control shift F formatting करने के लिए। इसके बाद हमने एक प्रॉपर्टी ऐड करवा दी। अब हमारे पास एक और प्रॉपर्टी है तो हम आते हैं और एक और प्रॉपर्टी ऐड करते हैं, प्रॉपर्टी। और उस प्रॉपर्टी का नाम हमारे पास क्या है, नेम जो हमारे पास है वो फ़ोन नंबर हो गया था, उसके बाद नेम था एड्रेसेस, डबल कोट के अंदर हमने डाल दिया एड्रेसेस, एड्रेसेस, और एड्रेसेस के अंदर मैंने डिफाइन किया वैल्यू को, तो वैल्यू मैंने डाला for example value, value tag add किया और इसके अंदर मैंने बोला for example Indore. Same value को मैं मल्टीपल टाइम्स बार, क्योंकि मैंने यहाँ पर सेट टाइप का डेटा ले रखा है, इसको हमने ऐड करवा दिया। यहाँ पर इंदौर ले लिया, फिर भोपाल ले लिया, भोपाल ले लिया, यहाँ पर हमने जबलपुर ले लिया, ग्वालियर ले लिया, ग्वालियर एंड जबलपुर, जबलपुर। इसके बाद मैं एक और प्रॉपर्टी टैग को डिफाइन कर रहा हूँ, सो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, क्योंकि एक और हमारे पास वेरिएबल जिसके अंदर मैं कोर्सेज को डिफाइन करने वाला हूँ, नेम, और यहाँ पर हमारे पास जो वेरिएबल का नाम है, जो प्रॉपर्टी का नाम है, वो है कोर्सेस। कोर्सेज नाम का वेरिएबल है कि कौन से, अब कोर्सेज के अंदर अब हमें यहाँ पर एक टैग यूज करना है, वैल्यू से पहले यहाँ पर एक टैग और यूज करना है जिसको हम बोल देते हैं सेट। इसको हम क्या बोल देते हैं, सेट, क्योंकि सेट टाइप का डेटा था। और यहाँ पर हम प्रॉपर्टी जो कोर्सेस ऐड कर रहे हैं और इसके अंदर हम मैप, मैप टाइप का डेटा डिफाइन कर रहे हैं, जिसके अंदर हम की और वैल्यू पेयर डाल रहे होंगे, जिसके अंदर हम की और वैल्यू पेयर डाल रहे होंगे। तो यहाँ पर हमने मैप को डिफाइन कर दिया और मैप के अंदर जो हम वैल्यू डालते हैं वो की और वैल्यू के फॉर्मेट में डाल रहे होंगे। तो हमने यहाँ पर आप सेल्फ क्लोजिंग टैग यूज किया करो, ज़्यादा सही लगता है। यहाँ पर हमने वैल्यू लिखा और इस वैल्यू के अंदर मैंने डाला की, की इक्वल्स टू डबल कोट के अंदर मैंने डाला जावा। जावा का जो कोर्स लिया मैंने, की हमने ले लिया जावा और वैल्यू मैंने ले लिया डबल कोट के अंदर, दोनों को मैंने स्ट्रिंग में लिया हुआ था, की और वैल्यू को, और हमने यहाँ पर डाल दिया फोर मंथ्स और हमने एक क्लोज कर दिया। एक और लिखते हैं हम वैल्यू टैग ऐड करते हैं वैल्यू, उसके बाद हमारे पास की डबल कोट के अंदर हमने बोल दिया पाइथन और इसकी जो वैल्यू है वो डाल दिया हमने डबल कोट के अंदर थ्री मंथ्स, और इसके बाद मैंने इसको भी क्लोज करवा दिया। इसके बाद ये दो ही वैल्यू बहुत हैं, मतलब मल्टीपल वैल्यूज आपको ऐड करना है तो आप कर सकते हो। और यहाँ पे याद रखना मैप के साथ, ये मैप तो हमने लिख दिया है, मैप के साथ ये जो की और वैल्यू, यहाँ पर वैल्यू ऐड नहीं करोगे, यहाँ पर आप ऐड कर रहे होगे एंट्री, क्योंकि वन एंट्री पॉइंट बोलते हैं, यहाँ पर हम डिफाइन कर रहे होंगे एंट्री टैग। सेव करते हैं अपने प्रोग्राम को।
अब हमें क्या करना है, हमने स्टूडेंट डॉट जावा, अब हम जाते हैं इस पर्टिकुलर फोल्डर के अंदर, इस पर्टिकुलर पैकेज के अंदर एक क्लास बनाते हैं जिसके अंदर मैं कंटेनर डिफाइन कर रहा हूँ, टेस्ट क्लास। तो टेस्ट क्लास बनाई हमने, इसके अंदर मेन मेथड डिफाइन किया, इसके अंदर हमने मेन मेथड डिफाइन किया। मेन मेथड डिफाइन करने के बाद यहाँ पर एसी एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट लिखा, AC application context, AC application context हमारा क्या है, कम कंटेनर है, एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट, एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट लिख लो इससे अच्छा, application context, control control shift O, application context, ठीक है। A C equals to new of class path XML configuration application context, class path XML application context, control shift, यहाँ पर हमें इसको देखना है, कंट्रोल लिखना पड़ेगा class path XML application context, class path application context. इसके बाद हमें क्या करना, क्लास पाथ एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट, उसके अंदर हमें डिफाइन क्या करना पड़ेगा, जो हमने बनाया हुआ है, हमने बनाई हुई configuration file beans dot X M L, और इसको हमने semicolon, control shift O add करना पड़ेगा इनको। तो हम फिक्स प्रोजेक्ट के अंदर जाते हैं और हमें डिपेंडेंसीज हमने ऐड तो कर दी थी, प्रोजेक्ट को तो ऐड करवा दिया था। यहाँ पर हम जाते हैं P O M dot X M L के अंदर डिपेंडेंसीज, ओके डिपेंडेंसीज टैग लिखना है यहाँ पर हमें, डिपेंडेंसीज, डिपेंडेंसीज, ठीक है। और डिपेंडेंसीज के अंदर डिपेंडेंसी आएगा हमारा, ठीक है, सेव। तभी वो टेस्ट डॉट जावा के अंदर इतनी जल्दी नहीं आ रहा था क्योंकि है ही नहीं। अब हम ऐड कर देंगे, अब डिपेंडेंसीज आ गई हैं, डाउनलोड हो गई मेवन कंपाइलर के थ्रू, जो हमने मेवन बनाया हुआ था। मेवन एक क्या है, टूल। अब हम इसको ऐड कर देते हैं, control shift S, application context आया, AC equals to new class path XML application context, control shift Class path application context, ठीक है। इसके अंदर मैंने डिफाइन क्या कर दिया, इसके अंदर मैंने डिफाइन क्या कर दिया, डबल कोट के अंदर beans dot X M L, beans dot X M L अपनी फाइल दे दी। इसके बाद मुझे क्या करना है, A C dot get bean method को कॉल करना है और उसके अंदर मुझे आईडी डालना है। आईडी मैंने क्या डिफाइन किया हुआ है, ए डिफाइन किया हुआ है। अब मैं कॉल करना चाहता हूं, पहले तो मुझे गेट बीन और ए किस टाइप का डेटा रिटर्न करता है, ए डेटा रिटर्न करता है या तो आप ऑब्जेक्ट टाइप का या फिर जो हमारी क्लास का ऑब्जेक्ट है वो स्टूडेंट। हमने डिफाइन किया, यहाँ पर डाउन कास्ट करवा दिया और यहाँ पर हमने स्टूडेंट और एस वन सेव करते हैं प्रोग्राम को। एस वन के थ्रू कॉल कर रहे होंगे डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को, S Y S O control space S one dot get name, get name method से हमारा नाम कॉल हो जाएगा, S Y S O control space S one dot get phone number से फोन नंबर कॉल हो जाएगा। इसके बाद S Y S O control space S one dot addresses call हो जाएगा। इसके बाद S Y S O control space S one dot और हमने यहाँ पर क्या कर दिया है, गेट और फोन्स हो गए कोर्सेस। सेव करते हैं प्रोग्राम को, एग्जीक्यूशन करते हैं, राइट क्लिक करते हैं, रन एस पर जाते हैं, वन जावा एप्लीकेशन, और हमारा ये प्रसून नाम आ गया। यहाँ पर हमने डेटा जो डाला था फोन नंबर्स का वो आ गया। इसके बाद एड्रेसेस आ गए, उसके बाद हमारे पास क्या आ गया, कोर्सेस और उसकी वैल्यू, कोर्स का और वैल्यू आ गया। पूरा डेटा हमने कलेक्ट कर लिया है। सबसे पहले आप इस फोल्डर स्ट्रक्चर पर बात कर रहे होंगे, इस फोल्डर स्ट्रक्चर को ध्यान से देखेंगे, इस फोल्डर स्ट्रक्चर को आप ध्यान से देखेंगे, सारी चीजें आपकी क्लियर हो जाएंगी कि कैसे क्या हम कर रहे होंगे। Collection type dependency, primitive type dependency, या फिर आप यूज कर रहे हो क्या, या फिर आप यूज कर रहे हो जिसको हम बोल देते हैं क्या, रेफरेंस टाइप डिपेंडेंसी। ये क्या है, आपके प्रोजेक्ट का नाम है, ये क्या है, आपके प्रोजेक्ट का नाम है। इस रिसोर्सेज के अंदर क्या लिख रहे होगे, इस रिसोर्सेज के अंदर आप लिख रहे होगे जो भी आपकी कॉन्फ़िगरेशन की फाइल है। आप इस पर्टिकुलर बीन्स डॉट एक्सएमएल का नाम मैंने बीन्स दिया है, आप कोई भी एक पर्टिकुलर एक्सएमएल फाइल जब क्रिएट कर रहे होगे तो उसका नाम आप कुछ भी दे सकते हो। मेन फोकस आपका आप इस P O M dot X M L पे होना चाहिए। इस P O M dot X M L के अंदर हम डिपेंडेंसीज ऐड कर रहे होंगे, मेवन से रिलेटेड स्प्रिंग के जार ऐड कर रहे होंगे और मेवन कंपाइलर प्लगइन जो भी पर्टिकुलर तुम्हारा कंपाइलर हो उससे रिलेटेड कंपाइलर डिपेंडेंसीज ऐड कर रहे होगे। इसके बाद क्या करना होता है, एस आर सी मेन जावा, इसके अंदर पूरी जावा से रिलेटेड क्लास आएंगी। सर टेस्ट क्लास क्यों बनाया, स्प्रिंग कंटेनर को बनाने के लिए। इस स्प्रिंग कंटेनर को हमने क्या दिया, beans dot X M L. Beans dot X M L के अंदर क्या किया हुआ है, कॉन्फ़िगर कि हमारी क्लास का आईडी क्या है, क्लास क्या है, प्रॉपर्टी क्या है, क्या वैल्यू इंजेक्ट कर रहे होगे। इस तरह से हम अपनी एक कलेक्शन टाइप डिपेंडेंसी का यूज कर सकते हैं प्रोग्रामेटिकली इंप्लीमेंटेशन के साथ। मैंने एक एक चीज यहाँ पर डिफाइन कर दी है। इसके बाद मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, नेक्स्ट वीडियो में, और उसके अंदर हम डिफाइन करने वाले होंगे रेफरेंस टाइप डिपेंडेंसी।